सजीव वस्तुएँ, निर्जीव वस्तुएँ। नमस्कार मित्रों, Ankita's education adda में आपका स्वागत है और इस TLM के द्वारा हम बच्चों को बहुत ही आसानी से सजीव वस्तुओं और निर्जीव वस्तुओं में अंतर समझा सकते हैं। साथ ही हम उसकी परिभाषा और उदाहरण भी दिखा सकते हैं। सजीव वस्तुएँ, लिविंग थिंग्स। सजीव में वृद्धि होती है अर्थात ग्रो। सजीव श्वसन क्रिया करते हैं अर्थात रिस्पायरेशन। सजीव स्वयं गति करते हैं अर्थात मूवमेंट। सजीव को भोजन, जल और हवा की आवश्यकता होती है। सजीव में प्रजनन क्षमता होती है, रिप्रोडक्शन, अर्थात वह अपनी तरीके का दूसरा उत्पन्न कर सकता है। सजीव में उत्सर्जन क्रिया होती है, एक्सक्रीट, अर्थात अपशिष्ट पदार्थ को बाहर निकालना, जैसे पसीना, मलमूत्र, कार्बन डाइऑक्साइड इत्यादि उत्सर्जन क्रिया है। सजीव महसूस कर सकते हैं अर्थात फीलिंग्स होती है। अगर हम उदाहरण की बात करें तो मानव, चाहे वह नर हो या मादा, या फिर कोई भी जंतु जैसे कुत्ता, बिल्ली, गाय, कोई भी पंछी हो, कौवा, तितली, चिड़िया, कोई भी कीड़े मकोड़े, यहाँ तक कि तितली, बग्स इत्यादि भी सजीव हैं, क्योंकि वे वृद्धि करते हैं, उनमें श्वसन क्रिया होती है, खुद से गति कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। उनको भोजन, जल और हवा की आवश्यकता होती है जीवित रहने के लिए, प्रजनन क्षमता कर सकते हैं। यह तो बहुत ही बेसिक है। अगर हम बात करें पेड़ पौधों की तो वह भी सजीव हैं। तो इन्हें समझते हैं कि वह सजीव कैसे हैं। जैसे सजीव में वृद्धि होती है तो हम पौधों में वृद्धि आसानी से देख सकते हैं, कैसे वह बीज से एक बड़े पौधे बनते हैं। सजीव में श्वसन क्रिया होती है, अर्थात पौधे भी श्वसन क्रिया करते हैं। वह श्वसन में कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं और ऑक्सीजन को बाहर निकालते हैं। सजीव स्वयं गति करते हैं। पौधों में गति कैसे होती है? जड़ों के माध्यम से। जड़ एक जगह से दूसरी जगह तक अंदर से गति करते हैं। सजीव को भोजन, जल और हवा की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार से पौधों को भी इन चीज़ों की आवश्यकता होती है। वे प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से अपना भोजन बनाते हैं। अगर पौधों को बहुत दिनों तक जल और हवा न दी जाए तो वह सूख जाते हैं। सजीव में प्रजनन क्षमता होती है। उसी प्रकार से पौधों में भी प्रजनन क्षमता होती है, लैंगिक और अलैंगिक माध्यमों से। सजीव में उत्सर्जन क्रिया होती है। पेड़ पौधे भी ऑक्सीजन को उत्सर्जित करते हैं। सजीव महसूस कर सकते हैं। पेड़ पौधों में भी महसूस करने की क्षमता होती है, अर्थात पेड़ पौधे भी सजीव वस्तुएं हैं। निर्जीव वस्तुएं।
निर्जीव वस्तुएँ वृद्धि नहीं करते, निर्जीव वस्तुएँ श्वसन क्रिया नहीं करते, निर्जीव वस्तुएँ स्वयं गति नहीं कर सकते, निर्जीव वस्तुओं को भोजन की आवश्यकता नहीं होती, निर्जीव में प्रजनन क्षमता नहीं होती है, निर्जीव में उत्सर्जन क्रिया नहीं होती है, निर्जीव वस्तुएँ महसूस भी नहीं कर सकते। अर्थात अगर हम उदाहरण की बात करें तो घर, बॉल, मोबाइल, पेंसिल, पंखे, कार, पतंग, यहाँ तक कि अगर पेड़ों से पौधों, फूलों को तोड़ लिए जाते हैं तो वह भी निर्जीव हो जाता है, क्योंकि वह यह सारी क्रियाएँ जो सजीव करते हैं वह नहीं कर सकता। और अगर हम बात करें कार की, कार तो गति करता है, लेकिन कार हमेशा बाह्य बल के कारण गति करता है, वह स्वयं गति नहीं कर सकता। इसी प्रकार से अगर पंखे की बात करें तो वह इलेक्ट्रिसिटी की वजह से चलता है, स्वयं नहीं चल सकता बिना बाह्य बल के, उसमें कोई वृद्धि नहीं होती, वह श्वसन क्रिया नहीं कर सकते। तो इस वजह से अगर कोई बाह्य बल की वजह से गति करता है तो वह सजीव के लक्षण नहीं है, वह निर्जीव है। तो यह हुआ हमारे निर्जीव वस्तुएँ, नॉन लिविंग थिंग्स। उम्मीद है आपको यह TLM पसंद आया होगा, तो इस TLM को लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।